तो कई हिस्सों में क्योंकि MP की अगर बात की जाए अभी न तो कई हिस्से ऐसे जहापर राम मंदिर रास्टेवाद का जो मुद्दा है वो काफी जदा हावी भी दिखाई दे रहे हैं तो क्या का जाए कि MP में भी ऐसे कही है क्योंकि जहापर का जारे कि स्थानिय बनाम बाहर परत्याशी का मुद्दा भी लोगों के जहर में तो कई पर करप्शन का मुद्दा भी है तो क्या का जाए इस बार जो है यह जो रास्टे मुद्दे हैं वो राज के मुद्दों से भारी पड़ते वे नजर आ रहे हैं जो कई आधल उसकी रहे हैं मुद्ध और देश मोदी मैं है तो कि मुद्ध पुदेश में केंदरी में पाइव प्रभाली कि पना गयाओ उनको मत्भी परतार करना है कल और परसो दो दिन लगता, पियंग, मौधी, मद्धपदेश के दोरे पर थे अग्धदेश के रादानी गुपाल में उन्होंने लोगशो भी किया था और कल एक बड़ा ब्यान भी दिया है और आज से लगतार केंट्री ग्रेमंसिल अनुच्छा मद्ध पुदेश के दोरे पे मैं आपको बता दू कि मद्ध पुदेश में जो बीजेपी अपना दावा कर रही है कि सारे चाल राक जादा कौंगे की लेता और कारे करता अभी तक बीजेपी में शामिल हो चुके हैं यह दावाद के तना बीजेपी इसको सब्साबित कदम लगी ही कौंग्रेस इसको दवाल कला कर रही वह बात अपनी जगे है लेकिन अगर साले चाल लाग से ज्यादा कौंग्रेसी नेताओं का रखताओं ने जिसे पूर एंद्री मंत्र साँसार, वृतवादायग, वृतवादाव, वृतवादायग, वर्तवादाओं दिनाती जिसे नेता शामिल है, शामिल होए हैं तो कुछ ना कुछ बड़ी बात है मैं आपको बता दूँ कि जब जो कॉंग्रेस से बीजेपी में आए हैं उन लेताओं से जब बात की ज़िए उन्हों ने आखर कॉंग्रेस को थोड़ी कॉंग्रेस चोड़ कर बीजेपी में शामिल हुए यानि कुल मला कर बीजेपी के हिलियास से बात की जा एक तो साणर चाल मिलाद ये बहुत बड़ा प्रिदर होता है कॉंग्रेसी देटा और कार्यकरत्ता बीजेपी में शामिल है प्रतीक तीवारी जी भी जुड़ गए है राजनीतिक विशलेशक है प्रतीक जी पश्रिम बंगाल के अगर बात की जाए लोगसबा अगर सीटों के लिहाज से अगर देखा जाए तो तीसरे नंबर पर आता है सबसे बड़ा राज्य तीसरे नंबर का तो क्या का जाए क्योंकि टीएमसी ने 42 में से 22 सीटे पिछली बार जीती थी वहीं पर बीजेपी को 18 सीटे मेरी थी यानि कि लगातार बड़त बीजेपी की दिखाई दे रही है इस बार क्या लगता है कितनी जादा टेंशन ममतब एनरजी के लिए भी है प्रतीक जी माफ किजेगा मैं आपको बीच में टोक रही हूं आपके आवाज बहुत कामारी है सुना ही नहीं दे रही है प्रतीक जी माफ किजेगा क्योंकि आवाज आप तक हम पर पहुंच नहीं पा रही है तो जो जिस मुद्दे पर बात होनी चाहिए वो मुद्दे जो है वो ठीक से समझ में नहीं आ रहे है लेकिन ठीक है मैं अपनी टेक्निकल डिपार्टमेंट को बोल देती हूं कि वो थोड़ा जल्दी से इस चीज को सॉल्व करे